नमस्कार, कैसे हैं आप? संसद के विशेष सत्र के आयोजन की बात जब भारत सरकार की तरफ से हुई तो पूरी MEDIA अपने अपने ढंग से मुंगेरी लाल के हसीन सपने देखते हुए काल्पनिक सवाल उठाने लगे। मोदी हमेशा रहस्यों का ऐसा गुब्बारा छोड़ते हैं कि उनके विरोधी पागल बने रहते हैं। जब प्रधानमंत्री मोदी और भारत के राष्ट्रपति महामहिम द्रौपदी मुर्मू की तरफ से जब विदेशी मेहमानों के लिए रात्रि भोज का निमंत्रण पत्र गया तो उसमें भारत के राष्ट्रपति प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा हुआ था। प्रेसिडेंट ऑफ भारत के साथ साथ prime minister ऑफ भारत था। तो बौखला गई पूरी इंडिया गठबंधन गैंग और ये कहने लगी कि हमसे डर करके भारत नाम रखा गया। भारत सैकड़ों नहीं हजारों साल पुराना नाम है भारत का। अंग्रेजों ने इसका नाम इंडिया दे दिया, ईस्ट इंडिया कंपनी आई, इंडिया हो गया। वेस्ट इंडीज भी है, रेड इंडियन भी है, तो इंडिया भी है। कहते हैं कि अंग्रेजी में इंडिया एक गाली भी है, लेकिन वही लोग, वही लालू प्रसाद यादव जो कहा करते थे कि बिहार भारत है, दिल्ली इंडिया है। एक इंटरव्यू उनका वायरल हो रहा।
कभी ब्रश यूज नहीं किया आपने?
करते हैं।
करते हैं कभी कभी। पटना में रहे तो यही करते हैं। दिल्ली में तो दिक्कत होती होगी।
वहाँ नहीं मिलता है।
वहाँ नहीं मिलता।
दिल्ली तो इंडिया है ना, और भारत है, भारत में मिलता है।
अच्छा अच्छा अच्छा, इंडिया में नहीं मिलता है, दिल्ली इंडिया हो गया।
नहीं इंडिया।
जी आपने सुना लालू यादव क्या कह रहे हैं? लालू कह रहे हैं कि भारत है बिहार, मतलब गौरव करने वाली चीज बिहार है। लेकिन यही लालू यादव और उनके बेटे अब भारत का मजाक उड़ाने लगे। जब प्रधानमंत्री मोदी के सामने वो जो उनका नेम प्लेट है उसमें भारत लिखा हुआ था, तो ऐसा लगा कि संसद के विशेष सत्र में भारत का नाम बदल दिया जाएगा।
अब भारत और इंडिया ये दोनों तो ऑलरेडी नाम है, तो बदलने की जरूरत क्या है? दरअसल प्रधानमंत्री मोदी ने कुछ कुछ नया करते हैं और लोग पागल हो जाते हैं, भ्रम के शिकार खुद ही हो जाते हैं। जी ट्वेंटी की बैठक में या तो देखा गया कि भारत है, लेकिन दिल्ली में आप देखेंगे तो इंडिया भी कई जगह अभी भी लिखा हुआ है। जी ट्वेंटी की बैठक में इंडिया शब्द भी कई जगह लिखा हुआ था। इसका मतलब कतई ये नहीं था कि इंडिया हटाया जा रहा है, भारत रखा जा रहा है। प्रधानमंत्री बस यही चाहते थे कि ज्यादातर प्रयोग ज्यादा से ज्यादा भारत का हो। इंडिया नाम हटा दिया जाएगा, संविधान में ऐसे किसी संशोधन की जरूरत नहीं और इसके लिए किसी विशेष सत्र के आयोजन की जरूरत नहीं। लेकिन विपक्ष ने ऐसा माहौल बनाया, ऐसा माहौल बनाया मानो हाय तौबा मचाना शुरू कर। प्रधानमंत्री मोदी का यही स्टाइल है और इसीलिए जब विशेष सत्र का आयोजन हुआ तो soniagandhi की तरफ से एक चिट्ठी आई। जो सोनिया मुंह नहीं खोलती, उस सोनिया ने कहा कि आखिर ये विशेष सत्र बुलाया क्यों जा रहा है। तब प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से यह जानकारी दी गई है राज्यसभा के विशेष बुलेटिन के माध्यम से। इस विशेष सत्र में मुख्य चुनाव आयुक्त के चयन प्रक्रिया, उसके नियुक्ति वाला बिल पास किया जाएगा। पोस्ट ऑफिस बिल आएगा, ऐसे ही कुछ बिल हैं। ये तमाम फैक्ट आने के बाद भी कांग्रेस मानने को तैयार नहीं है। उसे लग रहा है कि मोदी कुछ बड़ा खेल कर देंगे इस विशेष सत्र में। और बीबीसी को दिए गए इंटरव्यू में साफ कहा गया है कि हम इस इसे मानते नहीं कि ऐसा कुछ बिल पास किया जाएगा। प्रेस पत्रिकाओं के पंजीकरण का बिल भी पास करने की बात कही गई है और ये कहा गया है कि यह विशेष सत्र नए संसद को लेकर के है, 75 साल के अमृतकाल को लेकर के है, जिसे 50 साल पर हुआ। और सबसे बड़ी बात गौरव की कि सरकार के खिलाफ विपक्ष का डर इसलिए लगता है कि नए संसद से मोदी इतनी बड़ी लकीर खींच देंगे कि फिर 2024 का चुनाव उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। इतना ही नहीं, नए संसद में कर्मचारियों अधिकारियों के लिए नया ड्रेस कोड होगा। बेचैनी मोदी इससे भी बढ़ाएंगे। दरअसल जो नया ड्रेस कोड है कर्मचारियों के लिए, उसमें गला बंद जो सूट था उसके जगह पर मेंजेटा आ गया है। गहरे गुलाबी रंग का हाफ जैकेट उन्हें पहनना है और महिलाओं को भी इसी ढंग से गहरे गुलाबी रंग का हाफ जैकेट है जिसमें कमल की आकृति दी गई है।
अब पूरा विपक्ष और खैराती MEDIA इस बात को लेकर उन्माद फैला रहा है कि कमल क्यों? इन्हें कमल में भारतीय जनता पार्टी का प्रचार दिख रहा है, लेकिन कमल मां लक्ष्मी की प्रिय पुष्प है, भारत का राष्ट्रीय फूल है। दरअसल मोदी वहीं लाकर इन्हें पटक देना चाहते हैं जहां ये त्राहिमाम करना शुरू कर दे। अब संसद का विशेष सत्र का सच सामने आने के बाद भी विपक्ष की ये बेचैनी, ये कुलबुलाहट ये बता रही है कि उनकी तिलमिलाहट किस बात को लेकर के। उन्हें इस बात की कतई कोई चिंता नहीं है कि सरकार कौन सा बिल पास कर लेगी, कौन सा करा लेगी। उन्हें इस बात की चिंता है कि संसद का विशेष सत्र क्यों। दरअसल उन्हें पता है कि यह सत्र नए संसद भवन में होना है। 18 सितंबर से 22 सितंबर के बीच जो ये विशेष सत्र चलना है, उसका पहला दिन 18 सितंबर को पुराने संसद भवन, वर्तमान संसद भवन में होगा और 19 को विधिवत विधिवत पूजा होगी और उस पूजा से सनातन भारत की एक नई तस्वीर खींची जाएगी। फिर संसद भवन की वो तस्वीरें आएंगी जो अब तक सामने नहीं आई है। 2024 से पहले मोदी भारत के मस्तक पर ऐसा गौरव का प्रतीक लगातार टीका की तरह लगा रहे हैं कि सोनिया गठबंधन बेचैन हो रही है। इसीलिए चीजें सामने आने के बाद भी ये कह रही हमें इस पर भरोसा नहीं। दरअसल मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक रूल बनाया, एक आदेश पालन किया जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी इस नियुक्ति में घुसपैठ चाहते थे। भारतीय कार्यपालिका में सीधा घुसपैठ मान रही है न्यायपालिका की मोदी सरकार, और इसीलिए कहा कि ये बिल पास करके हम ये तय करेंगे कि मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति में किनका होना चाहिए। इसमें सत्ता और विपक्ष की भूमिका होगी, सरकार की भूमिका होगी, न्यायपालिका की भूमिका इस तरह की नियुक्ति में नहीं हो सकती। ये बिल मोदी सरकार इसलिए जल्दी लाना चाहती है ताकि 2024 से पहले ये नई लकीर तय हो। वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त यूं तो 2024 के लोकसभा चुनाव के बाद तक रहेंगे, लेकिन मोदी उससे पहले ही इसके लिए कानून बना करके अपना एक ऐसा मिसाल पेश करना चाहते हैं कि न्यायपालिका की किसी भी ढंग से कार्यपालिका में घुसपैठ ना हो। लेकिन यह विशेष सत्र कांग्रेस की रात की नींद हराम कर दी हुई है। ये विशेष सत्र ने उन्हें बेचैन कर दिया है कि विशेष सत्र किसी बिल से अपना गौरव नहीं बढ़ाएगी।
न भारत के नामांकन से होना है। और इस चीजें साफ हो गई कितने दिनों जो विमर्श टेलीविजन चैनलों पर चला कि भारत नाम हो जाएगा और कांग्रेस कोटे के जितने पत्रकार हैं वो सबने बवाल मचाया, भारत से नफरत करके वो नग्न हो गए। मोदी यही चाहते थे। दरअसल मोदी से नफरत में भारत से नफरत करने वाले नग्न हो गए और मोदी यही चाहते थे। अब संसद का विशेष सत्र रंगीन होगा, जितने भी कर्मचारी और अधिकारी हैं वो नए रंग में दिखेंगे, नए तेवर में दिखेंगे और सबसे बड़ी बात, भारत का नया गौरव होगा। भारत की अपनी स्थापत्य कला से बना हुआ वो शानदार भव्य संसद भवन होगा जिस पर भारत गौरव करेगा। ये विशेष सत्र उस गौरव के लिए है और कांग्रेस उसी भारत के गौरव से कांप रही है। मोदी दुनिया को और भारत को यही दिखाना चाहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।